हेलो, चलिए, तो कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर, part of Unacademy. Crack the math जो कि डेली अपना साढ़े बारह बजे होता है, lecture नंबर 164 हम देख रहे हैं। और आपको मैं बता देना चाहता हूं, मेरा नया फाउंडेशन बैच है जो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी और बहुत ज़्यादा उपयोगी है। Unacademy लर्नर ऐप पर आपको जाना है, एसएससी एग्जाम्स पर, गेट सब्सक्रिप्शन पर आपको जाना है, math, रीजनिंग, जीके, इंग्लिश सभी सभी के कंप्लीट कोर्स आपको मिलने वाले हैं। साथ के साथ 24 मंथ्स का आपको सब्सक्रिप्शन लेना है और Sahil 10 as a code लगा देना है। अब जैसे ही साहिल 10 आप लगाओगे, अप्लाई कर देना, डिस्काउंट आपको मिलेगा। ठीक है my dear student, proceed to paper जाकर आपको जुड़ना है और बढ़िया तरीके से मेरे साथ मेरे कंप्लीट कोर्सेज में आप पढ़िए। ठीक है, Sahil 10 as a code लगाकर आप जुड़ेंगे तो आपको बेनिफिट भी मिलने वाले हैं और सभी कैटेगरी में जितनी भी अपनी स्पेशल क्लासेस चल रही हैं उसके साथ साथ आपकी जो प्लस क्लासेस हैं उसके साथ साथ अन्य सभी जो फीचर्स हैं वो सब मिलेंगे साहिल 10 कोड लगाकर आपको। ठीक है, रात को आठ बजे मॉक टेस्ट होता है, वो आप लगाइए। टाइम एंड वर्क का टेस्ट होता है, वो आप लगाइए। बस पढ़ते जाइए। Time and work lecture number five मैंने सुबह कराया है और part number five lecture number sixty four time and work का। अब ये क्वेश्चन था, आपको मैंने कहा था कि देखो यार ये ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो एक तरीके से क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गई। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको क्या ध्यान रखना है वो मैं बता देता हूँ। देखो जब भी इस तरह से आ जाए तो आठ पंजे चालीस, अब आपको टुकड़े करने हैं। अब आपको लगेगा सर टुकड़े होंगे कैसे, तो आपको पता है इसके दो फैक्टर होने ही वाले हैं, ये बिल्कुल निश्चित है, तभी ये बना है। सही बात है ना? बोले हाँ। तो आठ पंजे चालीस के आप क्या टुकड़े कर सकते हो? क्या चालीस के ऐसे टुकड़े आप कर सकते हो जो छब्बीस दे दे आपको? बताओ, चालीस के ऐसे टुकड़े आप कर सकते हो जो छब्बीस दे दे आपको? लगाओ दिमाग। कल का प्रोग्राम भी है, चिंता ना करें, कल शनिवार है तो प्रोग्राम बता दिया जाएगा, बिल्कुल बेफिक्र रहें, चीज़ों को और बेटर बनाएं। आप तो बस मेरे साथ मेरे कॉन्सेप्ट को यहाँ पर ध्यान दीजिए कि अगर मैं ये आपसे कहता हूँ कि अगर आठ पंजे चालीस के अगर आप टुकड़े करना चाहते हैं तो आप किस तरह से अपने टुकड़े कर पाएंगे, पहली चीज़ ये बता दें आप, क्योंकि चीज़ें क्या यहीं से शुरू होंगी आपके लिए। हाँ भाई, अगर क्वेश्चन रॉन्ग भी है तो यहीं से हो जाएगा, टुकड़े नहीं होंगे सर, ऐसा बोल रहे हैं काफ़ी सारे बच्चे, टुकड़े नहीं हो रहे सर। और कोई भरपूर कोशिश करना चाहता है दम लगाकर? चलिए, तो यार ये क्वेश्चन इस तरह से कैसे कर पाएंगे वो देखते हैं। लेकिन अगर मैं इस क्वेश्चन को इस तरह से देखता हूं कि यार ऐसे ये ब्रेक किया हुआ है, इसको आपको कंपैरिजन करना ही है, तो मैं क्या इस तरह इसको इस तरह से कंपैरिजन कर सकता हूं क्या?
देखो कि मैं इसको इससे गुणा कर दूं, a into c x square plus a into d x b into c x plus b into d. ठीक है, मैं ऐसे कर दूं, बोलो अगर ऐसा करना चाहूं तो मैं ये कह सकता हूं क्या, a into c x square plus A D plus B C into x plus B D. ये कितना हो गया सर, पांच एक्स स्क्वायर माइनस का छब्बीस एक्स प्लस का आठ हो गया भाई यहां तक कॉन्सेप्ट। चलिए अब आप ए ए इंटू सी को कंपैरिजन कराएंगे तो ए इंटू सी कितना हो रहा है, पांच हो रहा है। A D plus B C कितना हो जाएगा, माइनस का छब्बीस, ठीक है, और ये बी डी कितना हो जाएगा, आठ। आई बात समझ में? यहां तक जब मैंने तीनों चीजों को कंपैरिजन करा लिया तो इस तरह से निकल कर आ गया, बाकी कोई टेंशन तो नहीं है ना यहां तक, ठीक है भाई। अपना ए इंटू सी ये आया, अपन ने देखा A D into B C अपना माइनस का छब्बीस है और अपने पास बी डी अपने पास एट है। यहां तक आप में से किसी को कोई तकलीफ तो नहीं है ना? चलिए देखते हैं भाई क्या आंसर आता है, बहुत बढ़िया चीजें हैं सारी की सारी, ठीक है। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर कॉम्बिनेशन कितने पॉसिबल हैं। आपसे बोला जा रहा है ए और सी जो है वो पॉजिटिव होगा, ए बी आपका ग्रेटर देन जीरो है, सी बी आपका ग्रेटर देन जीरो है, यानी कि ये आपके जो होने वाले हैं ये पॉजिटिव होने वाले हैं। ए और सी आपके क्या होंगे, दोनों ही आपके पॉजिटिव होंगे। चलिए अगर ए और सी अगर आपके पॉजिटिव होने वाले हैं तो क्या हम ये कह सकते हैं कि कोई गड़बड़ तो नहीं, पन पाँच आपने जो कंपैरिजन किया है तो यहाँ कोई गड़बड़ तो नहीं है ना? बिल्कुल है सकती है, क्योंकि यहाँ पर अपने पास जो आ रहा है वो ए इंटू सी आ रहा है। देखना भाई कोई गड़बड़ तो नहीं है। I think यहाँ पंद्रह है, है ना, यहाँ एक बार पंद्रह है, एक बार देखना, एक बार पंद्रह से करना जरा। अगर हम इसको पंद्रह लेते हैं तो ए इंटू सी अपने पास कितना हो जाएगा, ए को और सी को मैं मान लेता हूँ पाँच और तीन, एक तरीके से ये कॉम्बिनेशन मान सकता हूँ, तीन पाँच भी मान सकता हूँ, है ना। पॉसिबल मुझे लगता है थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं, हम करने की कोशिश करते हैं। ये तीन पाँच भी मान सकता हूँ मैं, ठीक है, पाँच तीन तीन पाँच दोनों मान सकता हूं, किसी को कोई दिक्कत है क्या? दोनों ही कॉम्बिनेशन पॉसिबल है, ये वाला भी पॉसिबल है और ये वाला भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन मैंने ले लिया। ठीक है, आपसे बोला जा रहा है सर बी डी, बी डी बराबर आपका आठ है, यानी कि बी इंटू डी बराबर आपका आठ है। बोले ठीक है, अब बी और बी डी बराबर भी आठ है, यानी कि बी इंटू डी बराबर भी आठ है, तो ये चार दो हो सकता है या ये दो चार हो सकता है, सही बात है ना? बोलो किसी को कोई दिक्कत? ये चार दो भी हो सकता है और दो चार भी हो सकता है, बी इंटू डी की बात कर रहा हूं। और मैं ये भी कह सकता हूं कि ये माइनस चार और माइनस दो भी हो सकता है और ये माइनस दो और माइनस चार भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि बी और डी आपके नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों हो सकते हैं। यहां केवल ए और सी को पॉजिटिव बताया है इन लोगों ने। ठीक है my dear, चलिए तो यहां तक आपको चीजें क्लियर हो गई क्या? बोले सर क्लियर हो गई। अब मैं वैल्यू पुट करता हूं। देखिए अगर मैं ए को रख रहा हूं पांच, तो मैंने रखा पांच दूनी दस प्लस बी को रख दिया मैंने मान लीजिए चार रख दिया, क्योंकि मुझे ए और सी पॉजिटिव लेना है, तो बी को एज मैंने चार रख दिया। फिर मैंने माइनस सी, सी को मैंने रख दिया मान लो तीन, और minus two D, two D, अब जैसे चार रख रहा हूं ना तो इसको दो रखना पड़ेगा, तो ये कट गया, सात आंसर आ रहा है क्या? नहीं आ रहा। दूसरी पॉसिबिलिटी ले रहा हूं, इसको मैंने पांच रखा तो यानी कि ये तो दस हो गया, बी को मैंने माइनस का चार रख दिया, अगर मैंने इसको पांच रखा है तो सिंपली बात है इसको मुझको तीन रखना पड़ेगा, और टू डी, टू डी अपने पास कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो भी नहीं आ रहा, यानी कि ये दोनों केस हमारे ओवर रूल्ड हो चुके हैं यहां से। ठीक है, यहां पर आपको वैल्यू पुट कर करके देखना है बस। ठीक है, अब हम जो वैल्यू ले रहे हैं, मैंने ले लिया ए को तीन, इस बार ए को मैंने तीन ले लिया। ठीक है, अगर ए को तीन ले लिया तो सी को मुझे पांच लेना पड़ेगा, लेना पड़ेगा नहीं लेना पड़ेगा? अब सी को पांच लेना पड़ेगा और बी को ले लो माइनस का चार और डी को ले लो माइनस का दो। जरा देखो क्यों ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं, ऐसा इसलिए कर रहा हूं कि एक इक्वेशन और है, कौन कौन सी, एडी, एडी कितना आ रहा है, माइनस का छह आ रहा है, भाई दोनों ही नेगेटिव होंगे तभी तो नेगेटिव आ रहा है, और माइनस का बीस आ रहा है, देख लो। तो कॉम्बिनेशन सेट हो गया ना। तो अब आपका जो राइट आंसर होगा वही आपका सही आंसर है, यानी कि तीन दूनी छह माइनस का चार माइनस का पांच और प्लस का चार, तो आंसर कितना होगा, एक। ये एक टॉप लेवल का प्रश्न है जो मैं आपको कराना चाहता था और मैंने आपको वो दिया भी है।
नेक्स्ट देखिए भाई, इस क्वेश्चन को भी ऐसे ही करते हैं ना, होमवर्क है। एक आदमी अपनी मूल गति के तीन बटे चार पर चलता है, अपने गंतव्य स्थान पर 20 मिनट देरी से पहुंचता है। तीन बटे चार से चलता है, यानी कि चार से तीन की स्पीड है और टाइम का रेशो तीन से चार है। 20 मिनट देरी से पहुंच रहा है तो एक रेशो की जो बराबर है वो 20 मिनट के है। तो सामान्य समय क्या होगा? यही सामान्य चाल थी तो सामान्य समय भी यही निकलेगा, 60 मिनट। 60 मिनट आपका सामान्य समय होगा। दिए गए आंकड़ों का बहुलक क्या होगा? यहां जो मैक्सिमम रिपीटिंग हो रहा है बयालीस आ रहा है क्या? एक बार, दो बार, छप्पन, एक बार, दो बार, पिचहत्तर, एक बार, दो बार, चौसठ, एक बार, दो बार, तीन बार, सिक्सटी फोर। तो आप ऑप्शन को ही देखा करो कि ऑप्शन कौन रिपीट हो रहा है। अर्धगोले की त्रिज्या एक गोले की त्रिज्या से क्या है? दुगनी है। अर्धगोले की जो त्रिज्या है गोले की त्रिज्या से दुगनी है। इसको हमने बोल दिया हेमी स्फीयर और इसको हमने बोल दिया स्फीयर। तो अर्धगोले और गोले के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात कितना होगा? अर्धगोले और गोले के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो अर्धगोले का होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. अब इसका आर वन को यहां रख दो, चाहे four R two square upon गोल, गोले का कितना हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, अड़तालीस बटे चार, सही है ना। आर अर्धगोले की त्रिज्या गोले की त्रिज्या से दुगनी है, सही है यार। और अर्धगोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल सर पिचहत्तर भी थ्री टाइम्स था, पचहत्तर, पचहत्तर, अच्छा पिचहत्तर भी है क्या? ओके, एक दो तीन, ओहो पिचहत्तर ही होगा आंसर। वो चार टाइम है ना, वो तो मुझे देखा नहीं, ये चौ चार बार है, ये तो उल्टा चार बार है, इसलिए वो जीत गया। चौसठ तो तीन बार था, पिचहत्तर आंसर होगा उसका, है ना। मैं इस क्वेश्चन पर आ चुका हूँ और हम जानते हैं कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल की हम बात करते हैं तो गोले का जो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो तो होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. अच्छा ये फोर आएगा, टू आएगा ना यहाँ पर तो यार, तो चार तिया बारह, बारह बटे चार करेंगे तो तीन अनुपात एक, तो ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा तीन अनुपात एक। ठीक है भाई, नेक्स्ट देखिए सर, क्वेश्चन बड़ा प्यारा है। एक कार्यालय में कर्मचारियों में से एक बटे तीन महिलाएं हैं, एक बटे दो महिलाएं विवाहित हैं और एक बटे तीन विवाहित महिलाओं के बच्चे हैं। यदि तीन बटे चार पुरुष विवाहित हैं और दो बटे तीन विवाहित पुरुषों के बच्चे हैं तो बिना संतान वाले श्रमिकों की संख्या बताइए। आप टोटल बताइए कितना मानेंगे आप, बताइए टोटल कितना मानेंगे आप। चलिए, तो एक कार्यालय कर्मचारी में से एक बटे तीन महिलाएं हैं, एक बटे दो महिलाएं विवाहित हैं, तो आप कितना मानोगे? आप कह रहे हैं सर छत्तीस मान लेते हैं, मान लो भाई, सबका छत्तीस आया, हमने छत्तीस माना। कर्मचारियों में से एक बटे तीन महिलाएं हैं, तो अगर मैं मैं फीमेल की बात करूं तो फीमेल कितनी है, एक बटे तीन यानी कि बारह, और आपकी जो मेल कितनी है, मेल आपकी हो जाएंगी दो बटे तीन यानी कि चौबीस। ठीक है, और मैं आप सभी विद्यार्थियों से एक, एक बात कहना चाहूँगा कि एक दो जगह ऐसा हो रहा है कि बुक के बुक है ना ओरिजिनली लेना है ना, वो ओरिजिनल की क्वालिटी आपको पता लग जाएगी। एक दो जगह ऐसा हो रहा है कि बच्चों के कवर पेज कुछ लगा दिया जा रहा है बाहर मार्केट में और अंदर कुछ और दे रहे हैं कंटेंट। तो प्लीज़ ये चीज़ मेरे अभी कंसिडरेशन में आई है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि ओरिजिनल ही लेना कोई भी प्रोडक्ट। मतलब अभी तो मैं पहचान आपको बता देता हूँ कि भाई अपनी जो क्वालिटी है सबसे टॉप लेवल की है। आपको अगर थोड़ा सा भी लग रहा है कि भाई कलर क्वालिटी कोई दिक्कत है तो मत लेना, है ना, क्योंकि क्या होता है फिर दिक्कत आती है, फिर आप तक वो जो पहुंचाने का सपना है वो अधूरा रह जाएगा। तो प्रॉब्लम, इस चीज़ की प्रॉब्लम को समझें, क्योंकि ये चीज़ काफ़ी गलत हो रही है। जो बच्चे के पास कंटेंट पहुंच रहा है वो गलत पहुंच रहा है, तो फिर बच्चा कहता है सर गलती है, जबकि वो मेरा है ही नहीं कंटेंट, है ना।
हाँ, तो इस चीज़ को प्लीज़ ध्यान दें। हाँ, क्योंकि गलत गलत चीज़ जाए उससे ज़्यादा बेटर है कि ना जाए, क्योंकि उससे मेरी वैल्यू जुड़ी हुई है चीज़ से। और ये लोग पता नहीं कौन कर रहे हैं, और चीज़ें आप समझिएगा। और मैं इस चीज़ को ये इसलिए बताना चाह रहा हूँ क्योंकि आप लोगों के लिए गलत ना हो, है ना। नहीं नहीं, फ्लिपकार्ट पे भी है, मतलब ऐसा है, तो इस चीज़ को प्लीज़ ध्यान रखें, है ना। पटना में जो जो लीगल मार्केट्स हैं उनसे लें, ना लें, क्योंकि क्या होता है बस कवर ही चेंज कर रहे हैं वो लोग, अंदर कुछ भी डाल रहे हैं, वो हमारी डिवेल्युएट करती हैं चीज़ें, है ना। और कोई भी अगर ऐसी इंफॉर्मेशन मिले तो मेरे को बताना, ठीक है। हाँ, इससे क्या है कि थोड़ा सा अवेयरनेस फैले, और जरूरी नहीं है ना, क्योंकि क्या होता है मैं जो बच्चे तक कंटेंट पहुंचाना चाहता हूं वो नहीं पहुंच पाता है फिर उस वजह से। आइए, मेरे पास कल दो तीन फोटो आई तो उससे पता चला मेरे को, इसलिए मैं आपको आगाह कर रहा हूं। मैं तो थोड़ा हूं ही, मतलब थोड़ा शॉक्ड हूं इस चीज से कि यार बच्चे परेशान होते हैं, मेरे को बहुत दुख होता है। देखिए, एक कर्म एक कार्यालय में कर्मचारियों में से एक बटे तीन महिलाएं हैं, तो उनमें से एक बटे तीन मैंने महिलाएं ले ली, छत्तीस मैंने माना, और दो बटे तीन पुरुष हैं। एक बटे दो महिलाएं विवाहित हैं सर। अब इसमें से भी अपनी जो मैरिड मैरिड फीमेल हैं वो कितनी हैं, छह हैं, ठीक है सर। एक बटे तीन विवाहित महिलाओं के, एक बटे तीन विवाहित महिलाओं के बच्चे हैं, यानी कि इसमें भी दो के तो बच्चे हैं और चार के नहीं हैं, यानी कि जिनके पास चाइल्ड है वो ये है और चार के नहीं है, क्योंकि एक बटे तीन के बच्चे हैं इसमें, तो चार के नहीं होंगे, सिंपल सी बात है, ठीक है। सुनना मेरी बात है ना। आगे हम बोल रहे हैं कि यदि तीन बटे चार पुरुष विवाहित हैं, तीन बटे चार का मतलब अठारह पुरुष आपके मैरिड हैं, मैरिड मैन, और उसमें दो बटे तीन के बच्चे हैं, यानी कि दो बटे तीन निकालो इसका, छह दूनी बारह, बारह के आपके क्या हैं, बच्चे हैं, ठीक है। तो मैं कहना चाहता हूं तो बिना संतान वाले श्रमिकों का हिस्सा बताइए सर, बिना संतान वाले कितने हैं? तो बिना संतान वाले हम ये कह सकते हैं कि जब यहां पर चार हो गया, यहां पर कितना हो गया सर, छह हो गया, तो आप ये कहोगे सर छह और चार दस, केवल यहां रुक जाएगा क्या मामला? छह और चार दस, क्या ये आंसर रुक जाएगा क्या मामला यहां पर? आप बात को समझना, और मैं उस चीज को कंसिडर भी करवा रहा हूं। तो यहां हम ये कह रहे हैं सर छह और चार दस, लेकिन इस बात को ज्यादा गौर फरमाते हुए देखिए, बारह और दो चौदह, आप बस इसमें से चौदह घटा दो, क्योंकि आपको केवल वो घटाने हैं जिनके बच्चे हैं। तो बचे हुए कितने, बाईस, तो बाईस जिनके बच्चे नहीं हैं छत्तीस में से, तो ये हो गया ग्यारह बटे अठारह, आपका आंसर होगा ग्यारह बटे अठारह। कैसा लगा क्वेश्चन जल्दी से मुझे बताओ, क्वेश्चन कैसा लगा, है ना क्लासिक? हाँ, ये बच्चा गलती कर देता है, केवल शादीशुदा को लेता है, केवल यहां पर छह और चार दस को ले लेता है, गलत हो जाता है फिर। पांच बटे अठारह आंसर नहीं होगा, आंसर होगा ग्यारह बटे अठारह। कारण क्या है कि बच्चे वाले हटाने, बिना संतान वाले हटा दो, तो जिसकी शादी नहीं हुई है वो भी बिना संतान वाला ही है भाई। या इस भाषा में मैं ऐसे कह सकता हूं कि टोटल में से जिनकी संतान है वो घटा दो, तो टोटल में से जिनकी संतान है वो घटा दो, बात बराबर। कोई भी ऐसा फेक लग, भाई पता लग जाता है, fake product is always fake product, वो अंदाज लग जाता है पेपर क्वालिटी कवर से, तुरंत रिटर्न करो तुरंत, क्योंकि क्या है कि भाई आपका नुकसान नहीं हो। अब देखिए क्वेश्चन देखिए, अभी मैं इसको सॉल्व करता हूं तो तीन तिया नौ, नौ में से पांच गया तो कितना हो जाएगा, तीन तिया नौ, नौ चार बटे तीन। तो यहां हम ये कह सकते हैं कि आठ एक्स बटे पांच माइनस का तीन बटे दो, माइनस का तीन तिया नौ, ये हो जाएगा चार बटे तीन और माइनस का एक बटे छह है ही गुणा में, तो ये हो गया सर दो बटे नौ, ठीक है, दो बटे नौ माइनस का दो बटे नौ, है ना, नौ में से पांच गया तो चार बटे तीन, दो बटे नौ। अब मैं इसको सॉल्व कर लेता हूं, तो आठ एक्स बटे पांच माइनस का दो बटे नौ प्लस का तीन बटे दो, हल करने पर कितना आ रहा है, दो दूनी चार, नौ तीन सत्ताईस, तो आठ एक्स बटे पांच सत्ताईस माइनस का चार और अठारह, यही आ रहा है तुम लोगों का, ठीक है, यही आ रहा है तुम लोगों का, जल्दी से बताओ, है ना। हो सकता है अपना आंसर अलग हो क्योंकि थोड़ी बहुत मिस्टेक भी हो सकती है, चीज को देख लेना आप, है ना। देखो उसके बाद हम देख रहे हैं कि ये कितना हो रहा है सर, आठ एक्स बटे पाँच, सत्ताईस में से चार गया तो कितना हो जाएगा, तेईस बटे अठारह, एक्स बराबर तेईस पंजे एक सौ पंद्रह बटे एक सौ अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, ये आंसर आएगा एक सौ पंद्रह बटे एक सौ चौवालीस, ये सही आंसर है, एक सौ पंद्रह बटे एक सौ चौवालीस, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट, अरे भाई एग्जाम होगा group d का, है ना, टेंशन मत लो, बात चल रही है, अभी मत पूछना कब होगा, लेकिन आ जाएगा थोड़े दिन में नोटिस, ये बता देता हूँ बस, एग्जैक्ट डेट नहीं पता बस मुझे। चलिए, पाइप ए बी सी एक खाली टंकी से जुड़े हुए हैं, पहले दो पाइप चार और दस घंटे में टंकी भर सकते हैं, जबकि भरी हुई टंकी को तीसरा पाइप छह घंटे में खाली कर सकता है। तो टोटल हम क्या कह दें, टोटल हम यहाँ कह सकते हैं सर कि एलसीएम जब आप लोगे तो आप साठ ले लीजिए, यहाँ हो गया पंद्रह, यहाँ हो गया छह और यहाँ हो गया माइनस का दस, ठीक है। यदि सभी तीनों पाइपों, सभी तीनों पाइप टंकी का तीन बटे पांच भाग भरा होने पर एक साथ खोला जाता है, तो साठ का अगर तीन बटे पांच भाग भरा हुआ है यानी कि छत्तीस यूनिट भरा हुआ है और एक साथ खोल दिया जाता है, यानी कि इक्कीस में से दस गए तो ग्यारह, तो छत्तीस बटे ग्यारह इतने समय में टंकी भर जाएगी आप। नेक्स्ट, टाइम सब। ट्रेन एक्स स्टेशन ए से दोपहर तीन बजे निकलती है। ट्रेन एक्स स्टेशन ए से दोपहर तीन बजे निकलती है और स्टेशन बी पर शाम साढ़े चार बजे पहुंचती है। ए से निकलती है और बी पर शाम को साढ़े चार बजे पहुंचती है।
दूसरी ट्रेन टी बी से तीन बजे निकलती है और शाम को चार बजे पहुंचती है। अब देखना बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है इसके पीछे। तो एक दूसरे के कब पार करेंगे, ये दोनों एक दूसरे को पार करती हैं। मैं देख रहा हूं कि यार यहां देखो, यहां तो लग रहा है डेढ़ घंटे और यहां लग रहा है एक घंटे, तो टोटल आपका कितना हो गया, तीन किलोमीटर अगर आपने दूरी मान ली तो इसकी तो स्पीड हो गई दो और इसकी स्पीड हो गई तीन। तो ये तीन बजे चल रहा है, वो भी तीन बजे चल रहा है, यानी कि पांच की स्पीड से तीन किलोमीटर पकड़ने में कितना मिनट लग रहा है, छत्तीस मिनट। तो ये कब मिलेंगे, तीन, दोनों का समय समान है ना, तो इसलिए टेंशन नहीं हुई। तीन घंटे छत्तीस मिनट पर, तीन बजकर छत्तीस मिनट पर ये एक दूसरे से मिल लेंगे। चौबीस बटे ग्यारह होगा ना, एक ही बच्चा बार बार कमेंट कर रहा है। थर्ड में चौबीस बटे ग्यारह होगा क्या भाई? जैसे कि दो तीन बच्चे जो हैं काफ़ी इंटेलिजेंट नज़र आ रहे हैं मेरे को, इन्होंने मतलब शायद निकाल लिया है। इसमें चौबीस घटे बटे ग्यारह होगा क्या भाई, एक बार चेक करो। हाँ, जिससे कि भाई इनका भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। चौबीस बटे ग्यारह हुआ तो हाँ हो सकता है, क्योंकि मे बी मिस्टेक तो हो सकती है। क्योंकि क्या बोला जा रहा है, यदि तीनों पाइप, तीन पाइप टंकी का तीन बटे पांच भाग भरा होने पर एक साथ खोले जाते हैं। अच्छा ठीक है, तो तीन बटे पांच भाग तो भरा हुआ है, अपन को भरने के लिए दो बटे पांच ही चाहिए, तो इसका आंसर सही है, चौबीस बटे ग्यारह होगा, है ना, चौबीस बटे ग्यारह ही होने वाला है। क्योंकि अपन को क्यों होगा चौबीस बटे ग्यारह, तीन बटे पांच भाग भरा होने पर, तो तीन बटे पांच भाग अगर भरा हुआ है तो और भरने के लिए दो बटे पांच ही हिस्सा बचा हुआ है, तो वही फिल करना है, ठीक है ना, बिल्कुल सही बोल रहे हैं, और दो बटे पांच आपका सही है, ठीक है। चलिए, ओरिजिनल बुक कैसे पहचानेंगे, क्वालिटी से पता लग जाएगा, बेटर क्वालिटी मिलेगी, वो प्रिंट अलग होता है ना, वो फोटोकॉपी अलग दिख जाती है, तो वो तो आपको पता लग ही जाएगा।
बाकी अगल, अगला जब वो बन के आएगा तो मैं उसमें पहचान डाल दूंगा कोई। चलिए देखिए, दूध और पानी का जो अनुपात है वो पांच अनुपात तीन है। मिश्रण में कितना भाग निकालकर पानी से बदल दिया जाए जिससे कि आधा आधा हो जाए, यानी कि एक अनुपात एक। तो कितना पानी निकालकर, कितना भाग निकालकर पानी से बदल दिया जाए, तो पानी मिला रहे हो अल्टीमेटली आप, दूध सेम रहेगा। और रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, यानी कि जब दो हिस्सा आपने मिलाया है ना तो दस का होगा, एक बटे पांच आंसर आ जाएगा, क्योंकि नीचे जो है वही इनिशियल मिक्सचर वही टोटल मिक्सचर के बराबर है। नेक्स्ट, नहीं नहीं छत्तीस बटे ग्यारह नहीं होगा भाई, चौबीस बटे ग्यारह होगा। Group D group D group D special class करा दो, ऑल सब्जेक्ट की, साइंस की भी करा दो, अभी तो टाइम है। अरे भाई ये तो मैथ चलेगी ना एक साथ, एक ही क्लास में सारी चीज थोड़ी चलेंगी, सारी चल रही हैं, पढ़ ले भाई, इतने सालों से चल रही है क्लास, तो अभी भी बस करा दो करा दो हो रहा है, करना नहीं है बस उसको। देखो भाई 200 से 600 तक सभी प्राकृत संख्याओं का योग जो ना तो 8 से हो और ना ही 12 से हो, ना तो 8 से डिविजिबल हो ना ही 12 से हो। अब क्वेश्चन में आएगा मजा, ये लेगा, हाँ ठीक है। अब बहुत मजा आने वाला है क्वेश्चन में और काफी कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है यहां से। मैं एक बहुत अच्छी चीज बताने वाला हूं कि आपका दिल खुश हो जाएगा, क्वेश्चन काफी बढ़िया है। आओ, तो जैसा कि मैं कहता हूं कि 200 से 600 दोनों को सम्मिलित कर दिया जा रहा है। आपको क्या देखना है कि भाई 8 से डिविजिबल ना हो और 12 से डिविजिबल ना हो। बहुत अच्छा केस है, यानी कि आपको उस केस के अंदर जाना है जहां पर 8 से डिविजिबल हो, 12 से भी डिविजिबल हो और दोनों से भी डिविजिबल हो, बोथ। कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, कैलकुलेशन बहुत लंबी चौड़ी है और काफी लेंदी क्वेश्चन है, मतलब ये बहुत लेंदी क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चन में बड़ा मजेदार है, ठीक है। समझ में आ रही है बात? यानी कि आपको ये सब लेने हैं, 8 से डिविजिबल हो, दोनों से हो और 12 से हो, और ये किस में से घटाना है, टोटल में से घटाना है। आई बात समझ में आप लोगों को? हाँ, बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बहुत बड़ा, ठीक है। अभी देखते हैं कि कैसे हो पाएगा। हाँ कोई बात नहीं, अच्छा क्वेश्चन है, मैंने काफी अच्छा लेवल का क्वेश्चन इसमें डाल दिया है, कोई बड़ी बात नहीं, आराम से दिमाग लगाएं आप अपना। तो मैं कहता हूं सर 200 से 600 तक सभी प्राकृतिक संख्याओं का योग बताना है जो कि 808 से और 12 से विभाज्य हैं। तो वही कहानी इस तरह से चलेगी। तो अब 200 से 600 तक देखना है और जो कि 8 से डिविजिबल है और 12 से डिविजिबल है। तो मेरे पास कितनी संख्याएं होंगी ये आप मुझे बताओ पहले। 8 से और 12 से डिविजिबल वाली 24, 24 से डिविजिबिलिटी आपको देखनी है। तो 24 से डिविजिबल होने वाली कितनी संख्याएं होंगी, 200 बटे चौबीस, छह सौ बटे चौबीस। अब 200 बटे चौबीस में कौन सी संख्या आ रही है पहले, सबसे पहले अपना जो मल्टीपल आएगा वो 216 आ जाएगा इसका, ठीक है। और इसका जो आ जाएगा ये कितना आ जाएगा, ये दोनों लेना ही है अपन को, बाकी ये 600 हो जाएगा, ठीक है। और ये कितनी बार जा रहा था, 100 बटे बारह, यानी कि करीबन ये अपने पास निकल कर आ जाएगा कितना, 100 बटे बारह, ये हो जाएगा अपने पास 8, है ना, 8, आठवां मल्टीपल या नौवां मल्टीपल मान लीजिए। और ये कितना जा रहा है, 25। तो संख्याएं कितनी हो गई, नंबर ऑफ टर्म्स 25 माइनस का 9 प्लस का 1, तो 26 में से अगर 9 चले गए तो कितना आ जाएगा, 26 में से अगर 9 चले गए तो 6 और 17, तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी हो गई, 17। तो सम कितना हो जाएगा, sum n by two A plus L, यानी कि प्रारंभिक संख्या प्लस अंतिम संख्या। ये तो वो संख्याओं का सम आया है जो कि 24 यानी कि 8 और 12 दोनों से डिविजिबल हैं, और जब इनको आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा 6936। बहुत बड़ा क्वेश्चन है यार, ये तो गलत डाल गया आपके में, है ना, बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत बड़ा है क्वेश्चन तो, बहुत अच्छा भी है, लेकिन अब धीरे धीरे मैं समझा दूंगा, टेंशन ना लेना, थोड़ा टाइम लग सकता है, ठीक है। चलिए, थोड़ा सा टाइम लग सकता है लेकिन टेंशन मत लेना, ठीक है। अब हम बात करना चाहते हैं कि सर 6936, तो आपसे मैं कहूं कि आपको ना वाले चाहिए तो आपको ये तो घटाना ही पड़ेगा, ये बोलो घटाना पड़ेगा नहीं घटाना पड़ेगा, बिल्कुल घटाना पड़ेगा, जो कि आपको किस तरह से घटने के लिए मिलने वाला है आपको मैं पहले बता चुका हूं कि भाई 8 से डिविजिबल कितनी संख्याएं हैं आपकी, वो देख लो। 8 से डिविजिबल कितनी है, दो सौ बटे आठ, पच्चीस और छह सौ बटे आठ। आराम से देखना, बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट आ रहे हैं समझ में। तो ये हो जाएगा सर पचहत्तर। तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी हो जाएंगी, इक्यावन नहीं हो जाएंगी क्या, बताना जरा। क्या इक्यावन ऐसी संख्याएं नहीं हो जाएंगी जो आठ से डिविजिबल हैं? आप बोलो ना, क्योंकि मुझे आठ से डिविजिबल वाली भी निकालनी है। तो इक्यावन संख्याएं हो गई सर, बिल्कुल सही कह रहे हो आप। तो मैं इसको अब मिटा देता हूं, थोड़ा समझा दूंगा बाद में आपको। तो यहां लिख दूं मैं, लिख दूं क्या, लिख दो सर, एक एन बाई टू इक्यावन बटे दो ए प्लस एल। तो देखो पहली संख्या दो सौ है और अंतिम संख्या छह सौ है, तो इनका जो योग आ रहा है वो आ जाएगा कितना, इक्यावन इंटू चार सौ, इक्यावन इंटू चार सौ यानी कि बीस हजार चार सौ तो यहां से बन गया आठ से डिविजिबल वाली संख्याओं का योग। उसके बाद अगर मैं बात करना चाहूं आप लोगों से कि ये आठ से डिविजिबल वाली संख्याओं का योग बन गया। उसके बाद में अगर मैं अगली बात आपसे करूं कि भाई बारह से डिविजिबिलिटी निकालो, तो दो सौ बटे बारह और छह सौ बटे बारह, ये तो हो जाएगा पचास बार जा रहा है, पचासवां गुणज। ये हो जाएगा सर सौ बटे बारह यानी कि नौवां गुणज, सौ बटे छह, सौ बटे छह यानी कि सोलह, सत्रह, सोलह इंटू बारह करना, सोलह दूनी बत्तीस, कैरी आया तीन, हाँ तो ये आ जाएगा सत्रहवां गुणज। तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी हो जाएंगी, तेईस प्लस एक चौबीस, N by two A plus L, सही बात है ना। एन बाई टू अपने पास कितना हो गया, सॉरी चौंतीस होगा, तैंतीस हो रहा है, तैंतीस और एक चौंतीस होगा, चौंतीस बटे दो ए प्लस एल। तो पहला टर्म कितना हो रहा है, वो लास्ट टर्म तो छह सौ रहेगा ही रहेगा, पहला टर्म कितना है दो सौ चार प्लस छह सौ, इनको जोड़ रहे हैं तो ये आ रहा है सर अपने पास आठ सौ चार बटे दो, चार सौ दो इंटू चौंतीस, चौंतीस दूनी अड़सठ, कैरी आया छह, चौंतीस एकम चौंतीस, मतलब छह का जो छह है वो आ जाएगा कितना one three six six eight. दोनों को जोड़ो, इन दोनों को जोड़ दो, क्योंकि ये संख्या और वो संख्या जुड़ जाएंगी तो अपने पास करीबन कितना बन जाएगा चौंतीस हजार अड़सठ। और उसमें से आपको क्या घटाना है सिक्स नाइन थ्री सिक्स, क्योंकि ये दो बार आ चुका है ऑलरेडी। सिक्स नाइन थ्री सिक्स अगर माइनस हो जाएगा तो कितना आ जाएगा सत्ताईस हजार एक सौ बत्तीस। अब अभी भी क्या बाकी रह गया, अभी भी क्या बाकी रह गया, ये तो वो संख्याएं आई हैं जो कि आठ से और बारह से डिविजिबल हैं या दोनों से डिविजिबल हैं, उन सभी संख्याओं का योग आ गया। अब आपको क्या करना है, दो सौ से छह सौ तक की सभी प्राकृतिक संख्याओं का योग निकालकर इसमें से घटा देना है।
बहुत बड़ा है लेकिन क्वेश्चन बड़ा शानदार है। अभी आंसर नहीं आया, अभी आंसर नहीं आया है। अभी तो आपको क्या करना है, सारी संख्याओं का योग निकालोगे ना 200 से 600 तक की, और फिर इसको घटा देना है। यानी कि कुल मिलाकर आपको पता है कि भाई जीरो तो आएगा, इकाई का अंक यानी यूनिट डिजिट से भी नहीं होने वाला है। यानी कि आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो आप देखना कैसे निकलेगा, मैं बता ही देता हूं, अब कर ही लिया यहां तक तो। 200 से 400 तक, 200 से 600 तक, तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी हो गई, 401 बटे दो और 800, तो 401 इंटू 400 बस। लेकिन आसान है वैसे तो, सोलह हजार मतलब एक लाख छह लाख साठ हजार चार सौ माइनस माइनस क्या करना था, सत्ताईस हजार एक सौ बत्तीस, तो आंसर कितना आ जाएगा, एक लाख साठ हजार चार सौ माइनस एक लाख तैंतीस हजार दो सौ अड़सठ। वाह, ये तो वो है, वो एक घंटे में एक प्रश्न करने वाला। लेकिन किस किस को कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, इसके लिए अलग से क्लास लेना पड़ेगी। <laughs> आज अगले आज तो दस ही कर दस ही कर पाएंगे। हाँ टाइम हो गया वैसे तो, चलो दस ही करते हैं, फिर बाकी कल करेंगे। ये क्वेश्चन करो, इजी है, कुछ भी नहीं है, यहाँ बस नाटक कर रखा है कि ये देखो स्टाइल दे रखी है, तो ए बराबर माइनस का दस हो गया और बी बराबर कितना हो गया, वो भी माइनस का दस हो गया, तो ए इंटू बी कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा प्लस का, ए आंसर आ जाएगा इसका। नेक्स्ट करो, ये भी करो, दस तक ही करेंगे आज, बाकी दस कल कर लेंगे। इसलिए मैंने समय भी तो कम दिया था तुम्हें, मुझे पता था भाई होगा तो है नहीं। एक व्यापारी चावल को 20 परसेंट के लाभ पर बेचता है, सही वजन में से 10 परसेंट कम तोलता है, यानी कि प्रॉफिट तो करेगा ही, यानी कि कितना हो गया सर, 45 से 60 हो गया, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, यानी कि एक बटे तीन इंटू सौ, तो ये कितना आंसर आ रहा है, तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट, ऑप्शन नंबर सी। देखिए देखिए ये आपका बोर्ड मास लग जाएगा यहाँ पर, जहां पर आप देख रहे हो कि पहले ये का है तो छोटा ब्रैकेट सॉल्व करो तो ये हो गया सर नौ, नौ का डिवाइड किया तीन। अब ये ब्रैकेट सॉल्व होगा पहले, तीन का माइनस चार यानी कि माइनस का बारह और माइनस का तीन यानी कि कितना हो गया माइनस का पंद्रह। अब माइनस का जब ये पंद्रह हो ही गया तो आपको पता है कि जब ये माइनस का पंद्रह आ ही रहा है, सॉरी नौ कितना आ रहा है, तीन चौके बारह, सही है क्या? नहीं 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 सही कैसे है, देखो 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 देखो, ये हो गया नौ, ये हो गया तीन, तीन इंटू माइनस का चार माइनस का तीन, उसके साथ है ये। ओके पहले ये होगा, ये तीन आया और फिर ये तीन, इंग्लिश में अलग है हिंदी में अलग है, ठीक है, इंग्लिश में अलग है हिंदी में अलग है। हम्म तो इंग्लिश में अलग है हिंदी में अलग है भाई, काहे अलग है मैं बता देता हूँ। देखो यहाँ माइनस तीन के साथ ऑफ लगा हुआ है ना, तो यहाँ जब निकलेगा ना, देखो नौ, ये आया तीन, तीन तिया माइनस नौ और चार तेरह, तो सेवेंटी एट अपॉन तेरह माइनस का छह आंसर आएगा। तो इसको ऐसे करो आप, मेरी बात मानो तो ना, हिंदी वाला रहने दो क्योंकि का का चक्कर पड़ रहा है, का का चक्कर है, का है ना, ये दिक्कत दे रहा है। हिंदी वाला आंसर मत निकालो, क्यों? क्योंकि ये ये सही है, ये इसके साथ गुणा था ना तो ये का इधर आ गया ये, जबकि ये इधर होना चाहिए कि का तीन। नेक्स्ट और लास्ट कर रहे हैं, देखिए चलिए, प्रवीण के पास इतने रुपए, दो रुपए, पांच रुपए और दस रुपए के नोट के रूप में है, तीन पांच आठ के अनुपात में है, तो पांच रुपए के नोट की संख्या बताओ। दो पांच और दस के रूप में है और तीन पांच और आठ के अनुपात में है, तो ये हो गया छह, ये हो गया पच्चीस और ये हो गया अस्सी। तो ये हो गया एक सौ पांच और छह, एक सौ पांच और छह, एक सौ ग्यारह बराबर चार छह छह दो, चार सौ चौवालीस।
दो सौ बाईस, बयालीस, तो पांच रुपए के नोटों की संख्या कितनी है? पांच, तो बयालीस इंटू पांच दो सौ दस, तो दो सौ दस आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद बाकी का जो होमवर्क है, कल और भी क्वेश्चन ऐड करूंगा, ये आप होमवर्क में कर लेना आप, ठीक है। फाइल आपको नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी और टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी। टाइम एंड वर्क मैं सुबह पढ़ाया है, जाकर उस वीडियो को देखना, उसका शाम को टेस्ट होगा और उसी के साथ साथ मेगा टेस्ट भी होता है हर शनिवार को, तो कल मेगा टेस्ट भी होने वाला है, ठीक है। और ये आपके लिए है मॉक टेस्ट नंबर 57, हम कवर कर रहे हैं लगातार बेसिस पे, हम कवर कर रहे हैं। रात को आठ बजे मॉक टेस्ट लगवाता हूँ, कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगी। मेरे साथ मेरे फाउंडेशन बैच में भी आप जुड़ें, जहां पर मैं आपको एक एक चीज अच्छे से पढ़ाने वाला हूं, हर एक चीज को कवर कराने वाला हूं, सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए टारगेट करते हुए हर चीज पढ़ाऊंगा। Unacademy पर आपको मेरे साथ में जुड़ना है, जहां पर हर एक चीज आपको मिलेगी। Unacademy लर्नर ऐप पर जाएं, एसएससी एग्जाम्स पर जाएं, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाएं, 24 महीने का बैच लें और Sahil ten as a code लगा लें। अब जैसे ही साहिल टेन लगाओगे, अप्लाई कर देना, प्रोसीड टू पेपर चले जाना, डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, ठीक है। आज के डाउट फीचर में Unacademy पर आपको सारी चीजें मिलने वाली हैं। Sahil ten as a code लगाकर आप जुड़ें और अपने आप को और भी बेहतर बनाते रहें। ये टेलीग्राम है जहां पर आपको सारी चीजें मिलेंगी, लिंक और सब कुछ मिल जाएगा। चलिए, तो आज कैलकुलेटिव था थोड़ा, टेक केयर, अपना ध्यान रखें। और <laughs> एक क्वेश्चन पूरे कैल-, पूरे टाइम को खराब कर गया।